हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो आप सभी को सभी को मेरी तरफ से पुरानी पेंशन बहाल होने के लिए बहुत सारी बधाइयाँ। और आज बहुत ही खुशी का दिन भी है, बहुत बड़ा दिन है। तो आज हम आपके लिए एक बहुत बड़ी जानकारी लेकर आए हैं कि क्या राज्य सरकार जो है वो केंद्र सरकार की अनुमति के बिना पुरानी पेंशन को बहाल कर सकती है या नहीं। तो हम इसमें डिटेल से जानेंगे कि कौन सी अनुसूची में और किस स्थान पे इस योजना का उल्लेख किया गया है और किन किन राज्यों में पुरानी पेंशन योजना चल रही है और किन राज्यों में नई पेंशन योजना लागू कर दी गई है और राजस्थान सरकार जो है वो लागू कर सकती है या नहीं कर सकती है या उसे केंद्र की अनुमति लेनी होगी। तो चलिए आइए देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि इसके बारे में पूरी जानकारी दी हुई है, तो मैं आपको बता देती हूँ। संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत जो है राज्य सूची के विषय बयालीसवें स्थान पर राज्य की पेंशनें अर्थात राज्य द्वारा राज्य की संचित निधि में से संदाय पेंशन का उल्लेख किया गया है। यानी जो राज्य सरकार है वो अपनी जो इच्छा अनुसार कार्मिकों को पेंशन जो है वो लागू कर सकती है या नहीं भी कर सकती है। तो ये उनकी पूरी तरह इच्छा पर निर्भर, राज्य की इच्छा पर निर्भर करता है और ये संविधान की सातवीं अनुसूची के बयालीसवें विषय पर दिया गया है। तो यहाँ इसका अर्थ का उल्लेख भी किया गया है कि इसका अर्थ यह हुआ कि कार्मिकों को पेंशन देना राज्य का अपना विषय है, केंद्र सरकार का कोई भी इसमें हस्तक्षेप नहीं है। तो इसके बाद है राज्य सरकार जो है उसके लिए आगे भी जो वर्णन दिया गया है। 22 दिसंबर 2003 को जारी नई पेंशन प्रणाली में केंद्र सरकार के संकल्प में प्रथम प्रावधान किया गया था कि राज्य के लिए यह एक वैकल्पिक व्यवस्था होगी, वे जब चाहे जो है नई योजना को लागू अपना सकते हैं। इसके अतिरिक्त नई पेंशन योजना से संबंधित किसी भी अधिसूचना में राज्य के लिए इसे लागू करना अनिवार्य नहीं होगा। यानी राज्य सरकार जो है वो अपनी इच्छा अनुसार इस पेंशन को लागू कर सकती है, उन पे किसी भी तरीके का कोई दबाव नहीं होगा और ना ही इसे अनिवार्य किया जाएगा कि आपको पेंशन योजना जो है लागू करनी है। तो सभी राज्य सरकार जो है, राज्य सरकारों के लिए ये अपनी इच्छा शक्ति पर निर्भर करता है। यही कारण है कि केंद्र सरकार द्वारा इस योजना को 1 जनवरी 2004 से केंद्रीय कर्म, जो कर्मियों पर अनिवार्य रूप से लागू करने के बाद भी अधिकांश राज्यों में पुरानी पेंशन योजना ही लागू रही। यानी केंद्र सरकार ने अपने कार्मिकों पर 1 जनवरी 2004 से इस योजना को अनिवार्य रूप से लागू कर दिया। यानी जो केंद्र के कर्मचारी हैं उन पर नई पेंशन योजना अनिवार्य रूप से लागू रहेगी। लेकिन इसके बाद भी नागालैंड, मिजोरम और मेघालय में पुरानी पेंशन योजना जहां 2010 तक लागू रही, वहीं छत्तीसगढ़ में 2012 और केरल में 2013, इसके अतिरिक्त पश्चिम बंगाल में पुरानी पेंशन योजना आज भी लागू है। यानी जो नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, छत्तीसगढ़, केरल और पश्चिम बंगाल है, इनमें से पश्चिम बंगाल को छोड़कर सभी ने इस योजना को अपनाया, लेकिन 2010, 12 और 13 तक अपनाया। यानी ये योजना 2004 में लागू कर दी गई थी, लेकिन उन्होंने उस समय इस योजना को नहीं अपनाया। जब उन्होंने इसको सही माना तभी इस योजना को उन्होंने अपनाया और इसके बाद पश्चिम बंगाल ने आज तक इस योजना को नहीं अपनाया है। इसके है बाद है, इसके अलावा जो केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर एनपीएस में बदलाव किए गए थे और जहां फैमिली डिसेबिलिटी पेंशन और सरकार का जो शेयर है दस प्रतिशत से चौदह प्रतिशत C H S C G H S benefits के नोटिफिकेशन भी राज्य, सभी राज्य सरकार अलग अलग समय आने पर अपने राज्यों में लागू कर सकती है। यानी जो हमारी सैलरी का दस प्रतिशत सरकार को जाता है, वो भी उसमें कहा गया है कि राज्य सरकार जो है अपनी मर्जी से लागू कर सकती है। इसके बाद है, कोई भी राज्य सरकार अपने जो कर्मचारी है उन पर पुरानी पेंशन योजना के लिए लागू करने के लिए स्वतंत्र है। यानी राज्य सरकार जो है वो पुरानी पेंशन योजना लागू करने के लिए स्वतंत्र है। वह केंद्र सरकार की सहमति के बिना या असहमति या सहमति के बिना भी इसे लागू कर सकती है, क्योंकि पेंशन पर होने वाला खर्चा जो है राज्य की संचित निधि से ही देना होगा। यानी पूरी जो हमारी क्वेश्चन था कि क्या राज्य सरकार केंद्र की सहमति के बिना इस योजना को लागू कर सकती है, तो इसका जवाब है हाँ, केंद्र की सहमति के बिना लागू कर सकती है, क्योंकि केंद्र सरकार ने इस चीज़ के लिए स्वतंत्र रखा है राज्य सरकारों को कि आप अपनी मर्जी से लागू कर सकते हैं। आप चाहे तो नई पेंशन योजना लागू कर सकते हैं या आप चाहें तो पुरानी पेंशन योजना लागू कर सकते हैं। संविधान की सातवीं जो अनुसूची है उसमें राज्य सूची के बयालीसवें विषय में इस पेंशन योजना का जो वर्णन किया गया है, ये मैंने आपको ऊपर बता दिया था कि जो संविधान की सातवीं अनुसूची जो है उसके बयालीसवें स्थान पर इस योजना का उल्लेख किया गया है और इसमें जो है केंद्र सरकार का कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा। तो इसके लिए आप सभी को बहुत सारी बधाई कि आपकी पुरानी पेंशन योजना जो है वो बहाल हो चुकी है और वो लागू होने जा रही है। तो आप सभी को एक बार फिर से बहुत सारी बधाई और इस तरीके की वीडियो के लिए मेरे साथ जुड़े रहें, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।